उत्तर भारत में लंबे समय से भीशन गर्मी पड़ रही है कई राज हीट वेव के कह से जूज रहे है तो दिल्ली समेट कुछ जगे पर तापमाद में कमी देखी गई है मौसम विभाग यानि की IMD ने आज के लिए भीहर और जारकर में हीट वेव की गंभी रिस्तिती होने का अनुमान जताया है मौसम विभाग के अनुसार आज दिल्ली का नियूतन तापमान 28 डिग्री सेल्शियस रहने वाला है जबकि अधिक्तम तापमान 41 डिग्री सेल्शियस रहेगा आनि तुफान की आशंग का भी जताय गई है वहीं गुजरात के एहमदाबाद में भी आज नियूतन तापमान 27 डिग्री सेल्शियस रहेगा जबकि अधिक्तम तापमान 42 डिग्री सेल्शियस रहेगा दिन में तेज धूप खिली रहेगी वहीं मद्य प्रदेश की राज़दानी भुपाल में नियूतन तापमान 29 डिग्री सेल्शियस और अधिक्तम तापमान 44 डिग्री सेल्शियस रहने वाला है साथी उत्रा खंड में आज हलकी बारिश और आंदी तुफान का अनुमान जताय गया है देहरादून में आज का नियूतन तापमान 25 डिग्री सेल्शियस रहेगा जबकि अधिक्तम तापमान 35 डिग्री सेल्शियस तक जा सकता है राजिस्तान के जैपुर की बात करें तो यहां का मिनिमम टेंपरेचर 28 डिग्री सेल्शियस और अधिक्तम तापमान 42 डिग्री सेल्शियस रहेगा आसमार में हलके बादल च्छाय रहेंगे वहीं यूपी की राजदानी लखनव में आज का न्यूतम तापमान 39 डिग्री सेल्शियस और अधिक्तम 42 डिग्री सेल्शियस रहने वाला है वहीं बिहार में आज हीट वेव चलने वाली है, पट्टा में आज का नियूतम तापमान 27 डिग्री तो अधिक्तम तापमान 49 डिग्री सेल्शियस रहने बाला है वहीं बात करें राजियोसान के रेगिस्तान में गर्मी का पिछले कई सालों का रिकॉर्ड तूड गया है आलम ये है कि तापमान 49 डिग्री तक रिकॉर्ड किया जा रहा है, इस बार की गर्मी को देखते हुए बाड मेर जिला प्रसाशन ने अस्पताल से लेकर व्यवस्था केंद्रों को एलट पर रहने के निर्देश चारी किये हैं देश में मौनसून ने दस तक दिया है और अनुमान जताया जा रहा है कि केरल में 27 मई को मौनसून आ जाएगा, इन सब के बीच आज कुछ छेत्रों में बारिश होने की संभावनाएं जताई गई हैं महीं सकाय मेट वैदर के अनुसार आज तमिन नाडू, 36 गर करनाटक केरल गोवा, तलंगाना आदी के कुछ इलाकों में हलकी से मध्यम बारिश हो सकती है ब्यूरो रिपोर्ट मार्के टाइम्स टीवी